मैं भगवान सिंह मीणा, सह आचार्य संस्कृत। विद्यार्थियों नमस्कार। आज हम सोलह संस्कारों के बारे में अध्ययन करेंगे। भारतीय संस्कृति में सोलह संस्कार माने गए हैं। इन षोडश संस्कारों का संक्षिप्त विवरण निम्न प्रकार उद्धृत किया जा सकता है। सबसे पहला गर्भाधान संस्कार है। मानव जीवन का प्रथम संस्कार गर्भाधान है, जिस कर्म के द्वारा पुरुष स्त्री में अपना बीज स्थापित करता है, उसे गर्भाधान कहा गया है। जैसा कि पूर्व मीमांसा के अधोलिखित वाक्य से स्पष्ट हो जाता है। गर्भ संधार्यते एन कर्मण तद गर्भाधान इति अनुगतार्थ कर्म नामधेय। आचार्य सोनक के मत को उद्धृत करते हुए वीर मित्रोदय के कर्ता मित्र मिश्र भी पूर्व मीमांसा के उक्त कथन का ही समर्थन करते हैं। उनके मतानुसार शुक्र निषेचन क्रिया के परिणाम रूप में स्त्री द्वारा गर्भ अर्थात शुक्रपिंड का आधान कर लेना ही गर्भाधान है। निषिक्तो यत प्रयोगेण गर्भ संधार्यते स्त्रिया। तद गर्भालंबनम नाम कर्म प्रोक्तम मनीषिभिः। यहाँ इसके लिए संस्कार शब्द का प्रयोग न करके कर्म शब्द का प्रयोग किया है, जो ये सूचित करता है कि जिस प्रकार अन्य संस्कारों के अवसर पर काल्पनिक धार्मिक कृत्य किए जाते हैं, वैसा कर्म न होकर गर्भाधान यथार्थ कर्म है। ये सोद्देश्य है जो प्रजा उत्पत्ति अर्थात संतान उत्पादन के निमित्त ही किया जाता है। पितृ ऋण से मुक्त होना इसका मूल उद्देश्य है। गर्भाधान की विशेष जानकारी सर्वप्रथम बृहदारण्य उपनिषद में उपलब्ध होती है। अथ याम्यच्छेद गर्भम दधितेति तस्याम अर्थ निष्ठाय मुखेन मुखम संध्या पान्याभ्यप्राणाय आदि इंद्रिय ते रेतसा रेत आधाम इति गर्भिणी एव भवति। अर्थात जब पत्नी में संतान की इच्छा होती तो गर्भधारण किया जाए। इस विचार से पत्नी में उक्त उद्देश्य को निहित कर पति आलिंगन पूर्वक संतति क्रिया के रूप में इंद्रिय से वीर्य का निविसेचन करता था। उसके आधान करने पर पत्नी गर्भवती मानी जाती थी। गर्भाधान के लिए ऋतुकाल उपयुक्त माना गया था। ऋतु स्नान की चौथी रात्रि से सोलहवीं रात्रि तक का समय गर्भधारण हेतु उपयुक्त माना जाता था। इस विषय में उल्लेख है, षोडश सत्तु निशा सस्ता गर्भस्याधान कर्मणि। गर्भाधान के उद्देश्य से ही शुक्र निषेचक आवश्यक माना जाता था। निरुद्देश्य से शुक्र की व्यर्थता को पाप समझा जाता था। वीर मित्रोदय में आश्वलायन का मत उद्धृत है। व्यर्थी कारण शुक्र से ब्रह्महत्या इव आपनुयात।
गर्भाधान की रात्रि संख्या के आधार पर ही भ्रूण में लिंग निश्चय का भी उल्लेख स्मृति ग्रंथों में किया गया है। मनु लिखते हैं, युग्मासु पुत्रा जायन्ते, स्त्रियो अयुग्मासु रात्रिषु। पुमान पुंसो अधिके शुक्रे, स्त्री भवत्यधिके स्त्रिया। समे अपुमानम पुंस स्त्रियो वा क्षीणे अल्पे च विपर्ये। अर्थात युग्म सम संख्यक रात्रि में गर्भाधान से पुत्र तथा अयुग्म अर्थात विषम संख्यक रात्रि में गर्भाधान से कन्या का जन्म मान्य है। यदि पुरुष के वीर्य की मात्रा अधिक हो तो पुंसत्व तथा स्त्री के रज की मात्रा अधिक हो तो स्त्रीत्व एवं रज वीर्य की मात, समान मात्रा हो तो नपुंसकत्व माना, मानना चाहिए या गर्भ का क्षय आदि भी संभव है। मनु ने गर्भाधान के लिए दस रात्रियाँ प्रशस्त मानी है। तासाम आधस चतस्रु अस्तु निंदिते एकादशी च या त्रयोदशी च शेषास्तु प्रशस्ता दस रात्रे। अर्थात उन ऋतुकाल से गणनीय षोडश रात्रियों में से प्रारंभ की चार रात्रियाँ तथा ग्यारहवीं एवं तेरहवीं रात्रि को छोड़कर शेष दस रात्रियाँ गर्भाधान हेतु उचित मानी गई है। स्त्री के ऋतु स्नान के उपरांत पति पत्नी का संतान उत्पत्ति हेतु संयोग अनिवार्य माना गया था। धर्मशास्त्र में यदि ऋतु स्नान के उपरांत पति पत्नी से संयोग न करे तो उसे ब्रह्म हत्या का दोषी ठहराया गया है।
ऋतु स्नाता तु यो भार्या सन्निधो न उपगच्छति घोरायाम ब्रह्महत्यायाम युज्यते नात्र संशय। इसी प्रकार यदि ऋतु स्नाता पत्नी पति से संयोग न करे तो उसे भ्रूण हत्या का दोषी माना जाता था। ऋतु स्नाता तु या भार्या भर्ताराम न उपगच्छति। ताम ग्राम मध्ये विख्याप्य भ्रूणघ्निम तु परित्यजेत। पुराणों में भी गर्भाधान हेतु विधि निषेधात्मक निर्देश उपलब्ध होते हैं। कूर्म पुराण में दस पुत्रों की उत्पत्ति के लक्ष्य की बात कही गई है। दशाश्याम पुत्रान देहि, किंतु कालांतर में प्रत्येक गृहस्थ को दस पुत्रों की आवश्यकता न रही। अतः प्रतिमास पत्नी से सहवास की अनिवार्यता धीरे धीरे शीतल हो गई। ये बंधन केवल उन्हीं के लिए रह गया जो संतति विहीन थे। इसी प्रकार एक पुत्र की उत्पत्ति के बाद प्रति मास पति पत्नी का संयोग वैकल्पिक माने जाने लगा। दूसरा संस्कार है पुंसवन संस्कार। गर्भ विनिश्चय के उपरांत पुंसवन संस्कार इस भावना से किया जाता था कि गर्भ रूप संतति पुत्र रूप में ही उत्पन्न हो। इसके पीछे उद्देश्य यह रहा होगा कि पुत्र होने पर ही पितृ ऋण चुकाने का अधिकारी पिता को माना जाता था। पुण्णाम नरकात्रायते इति पुत्र। ऐसी पुत्र शब्द की उत्पत्ति से भी लक्षित होता है कि पुत्र की आकांक्षा वैदिक मानव को अधिक थी।
वही पितरा, पितरों को पुम नामक नरक से बचाने वाला माना गया था। सामान्य दृष्टिकोण से पितृसत्तात्मक परिवार होने से प्रथमतः पुत्र की आवश्यकता अनिवार्य थी। इस विषय में वीर मित्रोदय में सोनक का मत उद्धृत हुआ है। पुमान प्रसूयते एन कर्मणा तत् पुंसवनम इति इतरम। अर्थात पुंसवन सामान्यतः उस कर्म को कहा गया है जिसके अनुष्ठान से पुरुष संतति का जन्म हो। पुत्र उत्पन्न करने वाली माता श्रेष्ठ समझी जाती थी। अथर्ववेद में पुत्र उत्पत्ति की प्रार्थनाएँ उपलब्ध होती है। एक जगह कहा गया है, आते योनिम गर्भम एतु पुमान बाणान इवेसुधिम आवीरो अत्र जायताम पुत्रस्ते दस मासस्य। अर्थात जिस प्रकार धनुष पर बाण का संधान किया जाता है, उसी प्रकार तेरी योनि में पुत्र को जन्म देने वाले गर्भ का आधान हो। दस मास व्यतीत होने पर तेरे गर्भ से वीर पुत्र का जन्म हो। पुंसवन संस्कार के अवसर पर अनुष्ठेय कर्म का क्या स्वरूप था, इस विषय में यद्यपि वैदिक साहित्य में कोई स्पष्ट उल्लेख नहीं है, तथापि वेदों में उपलब्ध एतत् विषयक प्रार्थना मंत्रों से ये तो स्पष्ट हो ही जाता है कि इन प्रार्थनाओं या मंत्रों का विनियोग उक्त कर्म में अवश्य मान्य रहा होगा। अथर्ववेद में कृणोमि ते प्रजापत्यम कथन से भी यह स्पष्ट होता है कि संभव है उक्त समय में इस संसार को, संस्कार को प्रजापत्य कहा जाता रहा हो। अथर्ववेद के एक मंत्र से यह भी पता चलता है कि पुत्र उत्पत्ति के निमित्त इस संस्कार के अंतर्गत गर्भिणी स्त्री को कुछ औषधियाँ भी दी जाती थी। यह मंत्र इस प्रकार है। यासाम धौ पिता पृथ्वी माता समुद्रो मूलम विरुद्धम बभूव तास्तत्वा पुत्र विधाय देवी प्रचरन्त्यो औषध। अर्थात जिन पौधों को, पौधों का पिता ध्रुव है, माता पृथ्वी है, समुद्र मूल है, वे दिव्य औषधियाँ पुत्र की प्राप्ति में तेरी सहायता करे। गृह सूत्रों के अनुसार पुंसवन संस्कार गर्भधारण उपरांत तीसरे या चौथे मास में जब भी चंद्रमा पुष्य नक्षत्र में संक्रमण कर जाता था, किया जाता था। इस अवसर पर दो मुख्य कार्य किए जाते थे, मातृ पूजा तथा आभ्युदायिक श्राद्ध। परवर्ती धर्मशास्त्रकारों ने आठवें मास तक पुंसवन का काल निर्धारित किया है। वीर मित्रोदय में उल्लिखित बृहस्पति का मत और भी विशिष्ट है। तृतीय मासी कर्तव्यम ग्रष्टे अन्यत्र शोभनम ग्रष्टे चतुर्थे मासे तु षष्ठे मासे यथावाष्टमे। अर्थात प्रथम गर्भ में पुंसवन संस्कार तीसरे मास में करना चाहिए। बाद के गर्भधारण में क्रमशः चौथे, छठे या आठवें मास में इसे संपन्न किया जा सकता है।
याज्ञवल्क्य टीकाकार विज्ञासर मिताक्षरा में लिखते हैं, एते च पुंसवन सीमांतोन्नयन क्षेत्रे संस्कार कर्मत्वात् सकृदेव कार्य न प्रतिगर्भम। अर्थात पुंसवन एवं सीमांत उन्नयन ये दो क्षेत्र संस्कार है, अतः इन्हें एक बार ही करना चाहिए, प्रत्येक गर्भधारण में नहीं। पुंसवन संस्कार के समय गर्भिणी को पुंसंतति के उद्देश्य से जो औषधि दी जाती थी, उस संदर्भ में सुश्रुत संहिता में अधोलिखित विवरण उपलब्ध होता है। लब्ध गर, गर्भायास चेति स्वयः सुलक्ष्मणा वटशृंगी सदेवी विश्वदेवानाम अन्यतम शिरेणे अभिघुट्य त्रिश्चतुरो वा बिंदुनो दधा दक्षिणे नासापुटे पुत्र कामाये न च तत्निष्ठिवेत। अर्थात पुत्र की प्राप्ति के लिए सुलक्ष्मणा, वटशृंग, सहदेई, विषदेही इन चार औषधियों को दूध के साथ घोटकर उसके रस की तीन या चार बूंदें गर्भिणी के दक्षिण नासापुट में छोड़ना चाहिए। परंतु इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि कहीं स्त्री उसे छींक कर या थूक कर बाहर नहीं फेंक दे। पुंसवन के अवसर पर प्रतीकात्मक कृत्य भी किए जाते थे। पारस्कर गृह सूत्र के अनुसार यदि पिता ये चाहता कि उसका पुत्र वीर्यवान या बलवान हो तो एक जलपात्र स्त्री के अंग में रख देता था तथा उसके उदर का स्पर्श करके सुपर्णो असि मंत्र का उच्चारण करता था। बाद में कलश के जल से हाथ धोकर उसका आचमन करता था। विद्यार्थियों, आज हमने गर्भाधान संस्कार और पुंसवन संस्कार का अध्ययन किया है। नेक्स्ट क्लास में हम शेष संस्कारों का अध्ययन करेंगे। नमस्कार।